काली विद्या एक ऐसी शक्ति जिसे अगर कोई साध ले तो वो जो चाहे सब उसकी मुट्ठी में हो सकता है। शैतान को खुश करके वो हर चीज पा सकता है जिसकी उसे कामना हो। उस किताब में लिखी इन सभी बातों को पढ़कर माया की आंखों में एक अलग ही चमक आ गई थी। लाइब्रेरी में आज पैरानॉर्मल एक्टिविटीज की केसेस की किताबें ढूंढते हुए माया को एक ऐसी किताब मिली जो शायद खुद शैतान के हाथों लिखी गई थी। अपने कमरे की लाइट्स ऑफ करके टेबल लैंप की रोशनी में वो उस किताब में लिखी हर बात को बड़े ही गौर से पढ़ रही थी। शायद उसे किसी ऐसी चीज की कामना थी जिसे वो लाख कोशिश करने के बावजूद भी पा ना सकी। वो किताब पढ़ते हुए उसे रात के लगभग डेढ़ बज गए थे। तभी उसे कॉरिडोर से किसी के कदमों की धीमी आहट सुनाई पड़ी। वो आहट अपने कानों में पड़ते ही उसने तुरंत उस किताब को बंद करके अपने ड्रॉअर में छिपा दिया और अपने बिस्तर पर जाके आंखें बंद कर लेट गई। थोड़ी ही देर में कॉरिडोर से आ रही उन कदमों की आहट भी शांत हो गई। तभी माया की दर्द भरी आंखों में आंसू गिरकर उसके सिरहाने पर बहने लगे।
किसी को माफ नहीं करूंगी। जो इन लोगों ने मेरे साथ किया है उसका अंजाम तो इन्हें हर हाल में भोगना ही होगा।
इतना कहकर वो अपनी आंखों में आंसू लिए गहरी नींद में सो गई। अगली रात वो फिर से उस शैतान किताब का अध्ययन करने लगी। कुछ रातों तक ये सिलसिला चलता रहा। आज वो उस किताब के आखिरी पन्ने पर पहुंच चुकी थी, जिसके अनुसार अब उसे उसके असली कार्य को शुरू करना था। इसीलिए अपने कमरे के दरवाजे को अंदर से बंद कर वह खिड़की के रास्ते से घर के बाहर निकल गई। उसने काले कपड़े पहने थे और खुद को एक काले कपड़े से लपेटा हुआ था ताकि कोई भी उसे पहचान ना सके। वह बड़े ही तेज कदमों से गांव के कब्रिस्तान की ओर बढ़ रही थी। उसके हाथ में वही किताब और एक काले रंग की पोटली थी। रात के ठीक बारह बजे वह कब्रिस्तान में दाखिल हुई। उसके आसपास हर जगह मुर्दा सड़े गले शरीर थे, जिनकी आत्माओं को आज वो अपनी आंखों से देख पा रही थी। लेकिन उसके मन में आज कोई खौफ नहीं था। उसने उस काली पोटली से कुछ सामान निकाला और कब्रिस्तान के एक कोने में जाकर उस किताब में लिखे हुए मंत्रों का उच्चारण करने लगी। तभी अग्नि से धधकता एक यज्ञ कुंड उसके सामने आ गया। अपने चारों ओर उसने एक लाल पदार्थ से एक घेरे को बना लिया और उस घेरे के अंदर बैठकर किताब में लिखी विधि के अनुसार उसने अपनी साधना करनी आरंभ की। वह जानती थी कि उसके लिए यह साधना करना आसान नहीं होगा, इसीलिए वो अपने साथ होने वाली हर असाधारण चीज के लिए खुद को पहले ही तैयार करके आई थी। यज्ञ शुरू करते ही कब्रिस्तान में भटक रही अतृप्त आत्माएं उसके पास आने की कोशिश करने लगी। तभी उस लाल सुरक्षित घेरे के कारण वह आत्माएं उसे छू नहीं पाई। किताब में लिखी विधि के अनुसार माया को पूरे इकतालीस दिन तक उस साधना को दोहराकर इसे पूर्ण करना था।
अपने पहले दिन की साधना पूरी कर कर माया के चेहरे पर एक अलग ही खुशी थी। अपनी साधना पूरी कर वो कब्रिस्तान के बाहर आई और उसने काली पोटली में कुछ लपेटकर कब्रिस्तान की चौखट पर गाड़ दिया। तेज कदमों से चलती हुई कुछ देर बाद वो खिड़की के रास्ते अपने कमरे में दाखिल हुई और खुद पर पानी के कुछ छींटे मारकर उसने अपने कपड़ों को बदल लिया। तभी उसे कमरे के बाहर से कुछ आवाज़ें सुनाई दी।
ना जाने किसने मेरे बच्चे की ऐसी हालत की है, ना तो इसे जीने में छोड़ा है ना मरने में।
उस आवाज़ को सुनकर माया के चेहरे पर शैतानियत भरी एक मुस्कान आ गई और अपने ड्रोअर से एक तस्वीर निकालकर उसे देख वो रोने लगी। अगली सुबह वो उठी और अपने पति के लिए नाश्ता लेकर उसके कमरे में पहुँची। तो उसके पति ने बड़े ही कटीले स्वर में उसकी ओर देखते हुए कहा,
तुझे कितनी बार कहा है मुझसे दूर रहा कर। हाँ जिस दिन से तू इस घर में आई है, मेरा तो जीना दुश्वार हो गया है। अरे ऐसी ज़िंदगी से अच्छा तो भगवान मुझे मौत दे देता। मेरी आत्मा को शांति मिल जाती। अब खड़ी खड़ी मेरा मुँह क्या देख रही है? चल जा यहाँ से।
उसके चिल्लाने की तेज आवाज़ सुनकर उसकी माँ उसके कमरे में आई। अपने अपाहिज बेटे की ऐसी लाचारी देखकर उसका मन अंदर ही अंदर की चोट रहा था। उसकी आँखों में अपने बेटे की ऐसी हालत का दर्द देखकर माया उसकी और एक शैतानियत भरी हँसी के साथ देख रही थी।
चली जा यहाँ से, अकेला छोड़ दे हमें।
अपनी सास की बातें सुनकर वह बिना कुछ कहे वहाँ से चली गई और रात होते ही उसने फिर से कब्रिस्तान जाकर अपनी साधना प्रारंभ की। अग्नि में आहुति देते हुए उसने एक लाल कपड़े में बंधी एक गुड़िया को बाहर निकाला और एक काले कपड़े को उसके शरीर पर बाँध दिया। कुछ ही दिनों में उसकी चालीसवें दिन की साधना भी आज पूर्ण हो गई थी। उसके पति की हालत ना तो अब एक ज़िंदा इंसान जैसी थी और ना ही वो एक मुर्दा था। माया अपने बिस्तर पर बैठी उसी गुड़िया को अपने हाथ में लिए उसकी ओर बड़ी ही नफरत भरी नज़रों से देख रही थी। उस गुड़िया का पूरा शरीर उसने अनगिनत सुइयों से भर दिया था। दूसरे कमरे से आ रही उन चीखों को सुनकर मानो उसे बहुत आनंद मिल रहा था। कल उसकी साधना की आखिरी रात थी, जिसके बाद वो शैतान की उस शक्ति को अर्जित करने वाली थी, जिसकी उसे पिछले चालीस दिनों से कामना थी।
शांत हो जा बेटा, शांत हो जा। हे भगवान, अपनी औलाद को इस हाल में देखने से अच्छा है कि तू मुझे अपने पास बुला ले, अपने पास बुला ले।
तेज आवाज़ में रोते हुए अपनी सास की इन बातों को सुनकर माया की आँखें भर आई थी। शायद उसे अपनी ज़िंदगी में बीती कुछ खौफनाक घटनाएँ उन चीज़ों से याद आने लगी थी।
आज उसकी साधना की आखिरी रात थी। उसने कब्रिस्तान की चौखट पर पहुंचकर वहाँ गड़ी उस काली पोटली को बाहर निकाला और यज्ञ कुंड में जल रही धधकती अग्नि के सामने जाकर बैठ गई। उस काले कपड़े को खोलकर उसने यज्ञ कुंड के सामने रख दिया। उसके अंदर किसी नवजात बच्ची के पैरों की पायल थी, जिसे देखकर उसकी आँखों में आँसू आ गए थे। वो अपनी आँखों में आँसू लिए ही लगातार अपनी साधना कर रही थी। मंत्रोच्चार को पूर्ण कर उसने नियमों के अनुसार यज्ञ कुंड में अपने रक्त की कुछ बूंदें डालनी थी, जो यज्ञ की अग्नि में पड़ते ही रक्त बीज को जागृत कर सके। वही शैतान जो आज उसकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला था, नियमों के अनुसार उसने अपनी हथेली को काटकर अपने रक्त को यज्ञ कुंड की अग्नि में प्रवाहित कर दिया। तभी उसकी आँखों के सामने उसे एक बेहद विशाल काली परछाई दिखाई दी, जिसकी लाल भयानक आँखें रात के उस अंधेरे में चमक रही थी। उसने उसके हाथों में उस गुड़िया और उन पायलों को थमा दिया और यज्ञ कुंड की अग्नि को बुझाकर वहाँ से चली गई। उस रात को उस कमरे में अपने पति की चीखों से किसी को खोने की तड़प महसूस हो रही थी। सुबह जब वो उठी तो उसके घर के बाहर गाँव के लोगों की भीड़ जमा थी। अर्थी पर उसके पति का पार्थिव शरीर पड़ा हुआ था। उसकी आँखें पूरी तरह बाहर को निकल आ चुकी थी। उसका पूरा शरीर इस कदर सफ़ेद पड़ चुका था। मानो उसके एक एक बूंद खून को उसका मृत शरीर देखने में एक राक्षस की तरह भयानक लग रहा था। अपने बेटे की चिता को अग्नि देकर उसकी माँ अपने कमरे में बैठी फूट फूट कर रो रही थी।
अपनी औलाद जब इस दुनिया से जाती है तो बहुत दुख होता है ना? तू चली जा यहाँ से। मैं जानती हूँ मेरे बेटे को तूने ही मारा है डायन। मेरे कुल का नाश कर दिया तूने। ना जाने वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैं तुझे अपने घर की बहू बना कर लाई थी। सच कहा आपने, ना जाने वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैं आप जैसे शैतानों के घर दुल्हन बनकर आई थी। आपको क्या लगता है कि आपकी नीच कर्मों का फल आपके बेटे की ज़िंदगी के साथ खत्म हो गया? सजा तो आपको भी मिलेगी मेरी बच्चियों को मुझसे छीनने की। भूल गई मेरी फूल सी बच्चियों के साथ क्या किया था आप दोनों ने? तड़प रही थी उस रात मेरी फूल सी बच्ची मेरी गोद में आने के लिए, लेकिन आप लोगों ने उसे मेरे आँखों के सामने मुझसे हमेशा के लिए छीन लिया। आपके समाज की बनाई हुई इन कुप्रथाओं ने मुझसे मेरी तीन बच्चियों को पैदा होते ही छीन लिया। भगवान ने मुझे अपने आशीर्वाद स्वरूप तीन बच्चियों को जन्म देने का सौभाग्य दिया, लेकिन आप लोगों ने शैतान बनकर उन मासूमों को जीते जी मार दिया। आज जब अपनी आँखों के सामने अपने बेटे को मरते हुए देखा तो आपकी आत्मा सिहर उठी। याद करो उन रातों को जब मुझसे मेरी बच्चियों को छीना था आपने और आपके उस राक्षस बेटे ने मार डाला था उन्हें। पोता चाहिए था ना आपको? देखिए, अब तो मैंने आपके वंश को ही खत्म कर दिया। अच्छा किया ना? नहीं तो ना जाने कितनी मासूम जानों को आपकी शैतानियत की बलि चढ़ाते आप लोग।
इतना कहकर माया ने एक धारदार चाकू से अपनी उंगली को काटकर अपने खून को उस किताब पर डाल दिया।
और उसके सामने वही भयानक आकृति वाली परछाई अचानक उत्पन्न हुई और उसकी आंखों के सामने उसकी सास बुरी तरह से तड़पने लगी और देखते ही देखते कुछ ही पलों में उसकी सास का शरीर भी पूरी तरह सफेद पड़ गया। ठीक उसी तरह उसके शरीर के खून की एक एक बूंद भी सूख गई, जैसे उसके बेटे के शरीर के खून को किसी ने चूस लिया था। माया ने रक्त बीज को सिद्ध कर अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए अपनी ही आत्मा का सौदा किया था, क्योंकि वो तो पहले ही अपना सब कुछ खो चुकी थी। अपनी बच्चियों को खोने के बाद वह एक जिंदा लाश बन चुकी थी, लेकिन इस दुनिया को छोड़कर जाने से पहले वो अपनी बच्चियों के गुनहगारों को उनकी सजा देना चाहती थी। उससे उसकी खोई हुई बच्चियां अब वापस तो नहीं आ सकती थी, लेकिन ऐसा करके उसने आगे होने वाली पीढ़ी पर होने वाली इस शैतानियत को यहीं खत्म कर दिया था। रक्तबीज से किए गए उस सौदे के अनुसार उसने अपनी बच्चियों की तस्वीरों को आखिरी बार अपने सीने से लगाकर अपनी आत्मा को उसे सौंप दिया और हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से चली गई। आज भी ना जाने कितने लोग बेटी के जन्म को एक अभिशाप मानते हैं। बेटी को अभिशाप समझने वाले लोग कभी सुख के भागी नहीं बन सकते हैं। जो भी व्यक्ति बेटी को एक अभिशाप समझता है वह हर जीवन में नर्क का भागी है।